नमस्कार दोस्तों, Garima IAS YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग सोवियत संघ एवं उसके विघटन के बारे में विस्तार से जानने का प्रयास करेंगे। आइए हम आपको बताते हैं कि इस वीडियो में हम लोग किन किन चीज़ों पर चर्चा करने वाले हैं और जानने वाले हैं। तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि इस वीडियो में हम लोग सबसे पहले जानेंगे सोवियत संघ क्या है, जिसे यूएसएसआर के नाम से भी जाना जाता है। उसके बाद जानेंगे सोवियत संघ की स्थापना कब हुई थी। उसके बाद जानेंगे सोवियत संघ के जो पतन हुआ, पतन के बाद वह कितने देशों में टूट गया, यानी कितने वर्तमान देश जो हैं वह सोवियत संघ में शामिल थे, इसके बारे में जानेंगे। उसके बाद जानेंगे सोवियत संघ के पतन के कौन-कौन से कारण थे, यानी वे कौन-कौन से कारण थे जिसके कारण सोवियत संघ टूट गया। आइए हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कुछ चीज़ों को। सबसे पहले आपको मैं बता दूं फ्रेंड्स कि सन 1917 में रूसी क्रांति होती है जो लेनिन के नेतृत्व में होती है। लेनिन के नेतृत्व में क्यों होती है तो आपको मैं बता दूं कि रूस में 1917 से पहले जार निकोलस द्वितीय का शासन था, जो वहाँ का राजा था। यह ध्यान में रखिएगा कि यह राजा निरंकुश शासक था, यानी जनता की बातों को नहीं सुनता था, जो मन में आता था वो करता था और इन सारी चीज़ों को लेकर और जनता पर काफ़ी शोषण भी किया करता था। इसके अलावा फ्रेंड्स यह वंशानुगत आधार पर था, यानी कि शासक इसी के बेटा शासक बनेगा। इन सारी चीज़ों के चलते जनता में आवाज़ उठने लगी और लेनिन के नेतृत्व में वहाँ पर क्रांति होता है, यानी व्यवस्था में परिवर्तन होता है। क्रांति का मतलब ही होता है व्यवस्था में परिवर्तन, पुराने व्यवस्था की जगह पर नई व्यवस्था आना। तो वहाँ पर पुरानी व्यवस्था रही, यानी राजशाही व्यवस्था की जगह पर अब साम्यवादी सरकार वहाँ पर गठित होती है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि लेनिन के नेतृत्व में वहाँ पर नई सरकार बनती है, ये चीज़ें आपको समझ में आ गया होगा। अब आपको बता दूं कि फ्रेंड्स कि सोवियत संघ जो बना था वो किन किन क्षेत्रों को लेकर बना था, तो उसमें रूस शामिल था, यूक्रेन शामिल था, बेलारूस और कॉकस का क्षेत्र। आइए मैप में समझ लेते हैं। तो रूस जो था फ्रेंड्स ये रसिया आप लोग समझ रहे हैं, इस क्षेत्र को रसिया बोला जाता है। उसके बाद फ्रेंड्स यूक्रेन, यूक्रेन इस क्षेत्र को बोला जाता है, ध्यान में रखिएगा। उसके बाद बेलारूस, यूक्रेन के ऊपर में बेलारूस का क्षेत्र पड़ता है। उसके बाद जो है कॉकस क्षेत्र, यह कॉकस का जो क्षेत्र है फ्रेंड्स यह वर्तमान के जो अभी जॉर्जिया है, आर्मेनिया है और अजरबैजान का क्षेत्र है जो कैस्पियन सागर के पश्चिम में पड़ता है, वहाँ पर था। तो आप लोग ये चीज़ें समझ में आ गया होगा। आइए सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि सोवियत संघ यानी यूएसएसआर क्या है। तो सोवियत संघ का जो हिंदी के में पूरा नाम होता है फ्रेंड्स, सोवियत समाजवादी गणतंत्रों का संघ, जिसे इंग्लिश में यूएसएसआर का फुल फॉर्म होता है union of Soviet socialist republics. यानी सोवियत का मतलब होता है फ्रेंड्स, सोवियत का अर्थ ही होता है एक परिषद, यानी कानून बनाने वाली संस्था। समाजवादी का मतलब क्या होता है, तो एक आर्थिक व्यवस्था है, एक ऐसी आर्थिक व्यवस्था है जिसमें उत्पादन के सारे साधनों पर कंट्रोल सरकार का होता है, यानी निजी व्यक्तियों के हाथों में उत्पादन से संबंधित किसी भी चीज़ का कंट्रोल नहीं होता है। यानी सरकार जो जितना चाहेगी, जिस चीज़ का प्रोडक्शन करना है उतना ही करेगी। कितना एग्रीकल्चर में प्रोडक्शन करना है, कितना इंडस्ट्री में प्रोडक्शन करना है, वो सारा का सारा चीज़ सरकार कंट्रोल करती है।
<clears throat> ये चीज़ें आप लोग ध्यान में रखिएगा। स्थापना जो था फ्रेंड्स यूएसएसआर का 1922 में हुआ, आपको मैंने बता दिया। और यह यूएसएसआर जो था फ्रेंड्स, ये स्थापना के बाद 1922 से 1991 तक चला। सोवियत का अर्थ मैंने आपको बता दिया, कानून बनाने वाली एक संस्था होती है, ये अच्छे तरीके से आपको समझ में आ गया होगा। सोवियत संघ 15 स्वशासित गणतंत्रों का संघ था उस समय, आप लोग को मैं बता दूं। 15 स्वशासित का मतलब क्या होता है, जिस प्रकार से भारत में 28 राज्य हैं अभी वर्तमान में आप सभी को पता है, तो 28 राज्य वहाँ पर स्वशासित हैं, यानी केंद्र सरकार डायरेक्ट वहाँ पर काम नहीं करती है। वहाँ पर, वहाँ पर भी कानून है, यानी लोकल लेवल पर भी वहाँ पर कानून है कि वहाँ पर सरकारें कैसे काम करेगी, फॉर्म बनाया गया है भारत में। जैसे उत्तर प्रदेश का अलग सरकार है, बिहार का अलग सरकार है, महाराष्ट्र का अलग सरकार है, उसी प्रकार से रूस में भी 15 गणतंत्र हुआ करते थे। ये चीज़ों आपको समझ में आ गया होगा। प्रशासन और अर्थव्यवस्था पर केंद्रीय, केंद्रीय का कड़ा नियंत्रण था, यानी केंद्र सरकार का कड़ा नियंत्रण था। आप लोगों को मैं बता दूं कि भले वहां पर 15 स्वशासित गणतंत्र था, यानी 15 गणतंत्र बनाया गया था, लेकिन वहां की जो भी प्रशासन थी उस पर प्रशासन क्या होता है इसे समझ लीजिए। तो सरकार के कामकाज के लिए जो संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई होती है फ्रेंड्स, उसी को प्रशासन कहा जाता है। समझ में आ गया होगा। यानी जो स्ट्रक्चर फॉर्म में बने होते हैं सरकार के काम के लिए, किन किन अधिकारियों को नियुक्त करना है, कौन कौन संस्था बनाए गए हैं और वो क्या क्या काम करेंगे, उन सभी चीज़ों को प्रशासन के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है। अर्थव्यवस्था आप लोग जानते हैं, आर्थिक उत्पादन से संबंधित कितना प्रोडक्शन करना है, कितना जरूरी चीज़ें हैं, सप्लाई कैसे करना है, इन सारी चीज़ों को अर्थव्यवस्था के अंतर्गत जाना जाता है। तो यानी प्रशासन और अर्थव्यवस्था पर केंद्र का कड़ा नियंत्रण था इन दो चीज़ों पर। और हमको मैं बता दूं फ्रेंड्स कि साम्यवादी पार्टी द्वारा शासित हो रहा था, यानी 1917 के बाद आप लोग मैं बता दूं कि जैसे रशियन रेवोल्यूशन आता है उसके बाद वहां पर कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार आ जाती है। आइए जानते हैं सबसे पहले सोवियत संघ में कितने देशों की संख्या थी, तो उसे जान लेते हैं। सबसे पहले Estonia, Latvia, Lithuania, Belarus, Moldova, इसको मैं अच्छे तरीके से जूम करके आपको दिखाता हूं इस मैप में, अच्छे तरीके से देख सकते हैं। यहाँ पर Estonia, Latvia, Lithuania, Belarus, Ukraine, Moldova, Georgia, Armenia, Belarus, यह है आपको तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान, कजाकिस्तान, उसके बाद है यहाँ पर किर्गिस्तान और तजाकिस्तान, और उसके बाद रसिया। आप लोग को समझ में ये चीज़ें आ गया होगा। आइए अब आगे की चीज़ों को देख लेते हैं। सोवियत संघ के पतन के क्या क्या कारण थे इसे अच्छे तरीके से समझ लेते हैं। तो सबसे पहले साम्यवादी तानाशाही, वहाँ पर फ्रेंड्स साम्यवादी तानाशाही आ गया। वहाँ यानी वहाँ पर मात्र एक ही पार्टी की सरकार थी, दूसरे पार्टी का वहाँ पर बहुदलीय, जिस प्रकार से भारत में बहुदलीय शासन प्रणाली है वहाँ पर बहुदलीय शासन प्रणाली नहीं थी, यानी एक ही सरकार रहेगी और एक ही सरकार शासन के सारे काम करेगी। इससे क्या हुआ कि लोगों में वहाँ पर असंतोष का भावना उठने लगा। जो भी सरकार काम कर रही थी उसकी आलोचना का भी अधिकार नहीं था, यानी कोई भी आलोचना करता था तो उस पर दंड दिया जाता था, काफ़ी ज़्यादा अत्याचार किए जाते थे।
वहाँ पर वहाँ के नागरिकों को ज़रा सा भी स्वतंत्रता नहीं था, बोलने का भी अधिकार वहाँ पर नहीं था, यानी अभिव्यक्ति की आज़ादी वहाँ पर छीनी जा रही थी। तो ये तो पहला कारण था सोवियत संघ के पतन का कारण। दूसरा क्या कारण था, तो वहाँ की गिरती हुई अर्थव्यवस्था, यानी वहाँ पर अर्थव्यवस्था में काफ़ी गिरावट देखी गई। अर्थव्यवस्था की गिरावट का मतलब यह हुआ कि वहाँ पर प्रोडक्शन काफ़ी निम्न निम्न स्तर पर चला गया। उत्पादन कृषि और औद्योगिक क्षेत्र में उत्पादन हो ही नहीं रहा था जितना वहाँ पर आवश्यकता थी। सोवियत संघ में जिन चीज़ों की, कृषि से संबंधित जिन चीज़ों की, जैसे अनाज की, तो उनका प्रोडक्शन उतना नहीं हो पा रहा था। इंडस्ट्री से संबंधित चीज़ों की तो उतना प्रोडक्शन नहीं हो पा रहा था, जिस कारण क्या हुआ कि वह अर्थव्यवस्था टूट गई और अर्थव्यवस्था गिर रही थी। तो वहाँ पर अर्थव्यवस्था जैसे जैसे गिर रही थी तो उसके जगह पर एक नया मॉडल लाने की तैयारी के लिए वहाँ के जो भी लोग थे वे आंदोलन करने लगे और वहाँ की जो भी सरकारें थीं वह काम करने लगी। जो विपक्षी विपक्ष में भी बहुत सारी पार्टियाँ उभरने लगी। अन्य देशों के साथ प्रतिस्पर्धा, अन्य देशों के साथ प्रतिस्पर्धा भी करने लगा सोवियत संघ जो था फ्रेंड्स, इसका प्रतिस्पर्धा मेन कारण है इसके पतन का, यह भी ध्यान रखिएगा। जिसमें वो क्या करने लगा, पश्चिम और अमेरिका के देशों के साथ वह वो क्या करने लगा, तो प्रतिस्पर्धा करने लगा, कंपटीशन करने लगा। वह अपने सैन्य में यानी मिलिट्री चीज़ों में और अंतरिक्ष में काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंड करने लगा, अपने आय का जो अधिकतर हिस्सा था उसे खर्च करने लगा। और इससे क्या हुआ कि धन की कमी होने लगी। धन की कमी इस क्षेत्र में कि वहाँ के अन्य चीज़ों में, अन्य ज़रूरत की चीज़ों में खर्च नहीं हो पा रहा था। वहाँ के लोगों में आपको भूखमरी बढ़ने लगी, लोगों में बहुत सारी चीज़ों वहाँ पर असंतोष भी बढ़ने लगा, यानी अपने ज़रूरत की चीज़ों को वह नहीं कर पा रहा था, उत्पादन भी नहीं कर पा रहा था। उसके अलावा नौकरशाही का बोलबाला होने लगा। नौकरशाह कौन होते हैं, तो सरकार के आपको अस्थायी अधिकारी होते हैं, आप लोगों को पता होनी चाहिए। नौकरशाह क्या काम करते हैं, तो सरकार द्वारा जनता के लिए जो नियम बनाए जाते हैं उसी को लागू करने का काम करते हैं। यानी जो पॉलिसी बनाई जाती है जनता के लिए, जो नीति बनाई जाती है कि किस तरीके से जनता में काम किया जाए उनके भला के लिए, किस तरीके से ग्राउंड लेवल तक उनके लाभ पहुंचे, इन सारी नीतियों के क्रियान्वयन का काम जो है आपको नौकरशाह ही करते हैं। जैसे भारत में आईएएस और आईपीएस ऑफिसर हैं, ये सारे नौकरशाह के अंतर्गत कराते हैं। आईएएस ऑफिसर हैं, उसके अलावा पीसीएस ऑफिसर, ये सारे नौकरशाह के अंतर्गत आते हैं। वही जनता के बीच में नीतियों को लागू करने का काम करते हैं, उनके लिए व्यवस्थित तरीके से काम करने का प्रयास करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो यह मेरा फ़ोन पे है, गूगल पे, आप लोग इस नंबर पर मेरा आर्थिक सहायता जरूर कीजिए। और किस वीडियो, अगले वीडियो में किस टॉपिक पर आपको वीडियो देखना चाहते हैं आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। यानी अगले वीडियो में किस टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं तो जरूर कमेंट बॉक्स में लिखिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद।